तो Team India Australia के खिलाफ चार मैच की test series 9 फरवरी से खेलने जा रही है, जिसे हम बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी कहते हैं। लेकिन आखिर बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी की शुरुआत कब हुई और किस प्लेयर के नाम से बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी नाम पड़ा है? तो दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हैं बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी का इतिहास तो इस वीडियो को अंत तक देखें। लेकिन अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। साथ ही वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए दोस्तों, बताते हैं आपको कि बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी का इतिहास क्या है, कब से ये शुरू हुई है, किन खिलाड़ियों ने सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं और आखिर इस ट्रॉफी पर किस टीम का सबसे ज़्यादा दबदबा रहा है। तो दोस्तों, बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी का पहला एडिशन साल उन्नीस सौ छियानवे में खेला गया था और ऑस्ट्रेलिया के पूर्व क्रिकेटर एलन बॉर्डर और सुनील गावस्कर जी के नाम से इस ट्रॉफी का नाम है बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी। दोस्तों, इस बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के टोटल 15 सीजन खेले जा चुके हैं, जिसमें 9 बार Team India ने विन किया है और 5 बार ऑस्ट्रेलिया ने इस सीरीज पर कब्जा किया है। दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि ऐसे 5 प्लेयर जिन्होंने इस बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में सबसे ज़्यादा रन बनाए। तो दोस्तों, पाँचवें नंबर पर हैं ऑस्ट्रेलिया के माइकल क्लार्क, जिन्होंने दोस्तों इस बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के टोटल 22 मैच खेले हैं, 44 इनिंग खेली है, जिसमें उन्होंने दो हज़ार उनचास रन बनाए हैं, तिरपन का उनका औसत रहा है, छः उन्होंने अर्धशतक लगाए हैं और सात शतक लगाए हैं माइकल क्लार्क ने। दोस्तों, चौथे नंबर पर आते हैं हमारे भारतीय टीम के राहुल द्रविड़, जिन्होंने इस बॉर्डर बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के कुल 32 मैच खेले हैं, 60 इनिंग खेली हैं, जिसमें उन्होंने इक्कीस सौ तैंतालीस रन बनाए हैं, उनतालीस का उनका एवरेज रहा है और उन्होंने तेरह फिफ्टीज लगाई हैं और दो हंड्रेड लगाए हैं। दोस्तों, तीसरे नंबर पर आते हैं बी वी एस लक्ष्मण, जिन्होंने बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के उनतीस मैच खेले हैं, चौवन इनिंग खेली है, जिसमें उन्होंने चौबीस सौ चौंतीस रन बनाए हैं। इस दौरान उनका सड़सठ का एवरेज रहा है, बारह उन्होंने फिफ्टी लगाई है और दोस्तों छः शतक लगाए हैं। दोस्तों, यहाँ पर दूसरे नंबर पर आते हैं ऑस्ट्रेलिया के रिकी पॉन्टिंग, जिन्होंने उनतीस मैच खेले हैं और इक्यावन इनिंग खेली है, जिसमें उन्होंने तेईस सौ पचपन रन बनाए हैं, छत्तीस का उनका औसत रहा है और बारह फिफ्टी लगाए हैं और आठ हंड्रेड लगाए हैं। और दोस्तों, नंबर एक पर आते हैं द मिस्टर सचिन तेंदुलकर, जिन्होंने चौंतीस मैच में खेल चौंतीस मैच खेले हैं, जिसमें उन्होंने पैंसठ इनिंग खेली है, बत्तीस सौ बासठ रन बनाए हैं। इस दौरान उनका छप्पन का एवरेज रहा है और सोलह फिफ्टी लगाए हैं, नौ शतक लगाए हैं। सचिन तेंदुलकर ने दोस्तों बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं और इस बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी की शुरुआत दोस्तों साल उन्नीस सौ छियानवे में हुई थी। दोस्तों, क्या लगता है आपको कि 2023 में जो border Gavaskar trophy India versus Australia के बीच खेले जा रही है, सबसे ज़्यादा रन कौन बनाएगा, सबसे ज़्यादा विकेट कौन लेगा और कौन सी टीम इस बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी को जीतेगी? अपनी राय comment बॉक्स में ज़रूर लिखें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।